वेलकम. आज के वीडियो में बात करेंगे कोवेरियंस और Chebyshev's Theorem के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Covariance क्या होता है, इसको समझने के लिए हम कुछ बेसिक डिटेल को समझना चाहते हैं। देखिए, मैं ये जो यहाँ पे डिटेल लिखा गया है उसका बस एक ही पर्पस है कि अगर हमें एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स निकालना हो तो हम एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स को उसके मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन की हेल्प से भी निकाल सकते हैं। तो एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स क्या हम डिफाइन करेंगे, summation over x and summation of x into g x. अब इसको कैसे समझते हैं, देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि let x and y be random variable with joint probability distribution f of x y, the mean और expected value of the random variable is. ऐसे डिफाइन करते हैं कि अगर हमें एक रैंडम वेरिएबल है जो कि एक्स और वाई का फंक्शन है, ठीक है, तो इसका एक्सपेक्टेशन हम कैसे निकालते हैं, g of x y into f of x y summation over x and y. तो if g of x y को अगर हम आ, केवल एक रैंडम वेरिएबल एक्स से रिप्लेस कर दें तो उस केस में ये रिजल्ट हमें क्या देगा, यहाँ पे क्या होगा, ये होगा summation of x summation of y और जी ऑफ एक्स वाई की जगह पे हम लिखेंगे x into f of x y, ठीक है। इस चीज़ को सिंप्लीफाई भी किया जा सकता है कि इसको लिखा जा सकता है समेशन ऑफ एक्स, एक्स चूँकि यहाँ पे समेशन वाई के ऊपर लिया जा रहा है तो एक्स को हम समेशन के बाहर लिख सकते हैं और इसको लिख सकते हैं summation over y f of x y. और ये जो हमारा टर्म है इसी को हम बोलते हैं मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एक्स। तो इसको लिखते हैं summation of over x x into g x, ठीक है। तो ये हमारा जो है क्या है, ये हमारा है एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स। अगर आप इसको आ, समझ पाए तो ठीक है, अदरवाइज आप इसको ध्यान में रखें कि एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स ऐसे भी निकाल सकते हैं और अगर हमें एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई निकालना है तो हम निकाल सकते हैं y into h of y over summation is taken over y, जहाँ पे एच वाई जो है मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाई है और कंटिन्यूअस के केस में हम समेशन की जगह पे इंटीग्रेशन करते हैं और यहाँ भी हम समेशन की जगह पे इंटीग्रेशन कर रहे हैं। तो ये चीज़ आपको समझ में तभी आएगी जब आपने हमारे पिछले वीडियोस को ध्यान से देखा हुआ है। अगर देखा नहीं हुआ है तो एक बार ज़रूर मैं सजेस्ट करूँगा कि आप जाके पहले उन वीडियोस को देख लें। आगे बढ़ते हैं। तो जो covariance है दो वेरिएबल एक्स और वाई के बीच में, वो कैसे डिफाइन होता है? वो डिफाइन होता है expectation of x minus mu x, जहाँ भी जहाँ के म्यू एक्स क्या है, म्यू एक्स भी एक तरीका है एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स लिखने का, और y minus mu Y, ठीक है। तो ये जो है ये कोवेरियंस है। कोवेरियंस को सिग्मा एक्स वाई से भी डिनोट किया जाता है। तो इस का मतलब क्या हुआ कि अगर हमें कोवेरियंस ऑफ एक्स वाई निकालना है तो हमें निकालना पड़ेगा summation over x summation over y और x minus mu x into y minus mu y into f of x y, जहाँ पे एफ ऑफ एक्स वाई जो है वो ज्वाइंट प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन है एक्स और वाई का। और कंटिन्यूअस के केस में भी सेम चीज़ होता है, केवल समेशन की जगह पे इंटीग्रेशन आ जाता है। ये बात अब हम अभी तक बीसियों बार बोल चुके हैं कि सम जो कंटिन्यूअस और डिस्क्रीट के केस में बस समेशन और इंटीग्रेशन का अंतर होता है। पर अगर आप बात करें कोवेरियंस की तो ये रिज़ल्ट कम पॉपुलर है, इसका इस्तेमाल हम कम करते हैं, बट जो अल्टरनेटिव रिज़ल्ट है ये इसका इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता है। और ये जो रिज़ल्ट है वो इससे डेराइव किया जा सकता है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो इसके डेरिवेशन को भी देखने की कोशिश करिए। तो covariance between x and y कैसे डिफाइन किया जा रहा है? Expectation of x into y minus expectation of x into expectation of y। जो म्यू एक्स है वो क्या है? एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स है। म्यू वाई क्या है? वो है एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई। तो ये रिजल्ट हम यूज़ करेंगे। कोवेरियंस uh, बेसिकली क्या देता है? कोवेरियंस दो रैंडम वेरिएबल के बीच में किस तरह का एसोसिएशन है उसके बारे में बात करता है। और अगर एसोसिएशन पॉजिटिव है तो कोवेरियंस जो है वो पॉजिटिव होगा, अगर एसोसिएशन निगेटिव है तो कोवेरियंस निगेटिव होता है। अगर दो रैंडम वेरिएबल एक्स और वाई स्टैटिस्टिकली इंडिपेंडेंट हैं तो उनके बीच में जो कोवेरियंस होता है वो जीरो होता है। और ये बात, इस बात का जो कन्वर्स है वो गारंटीड नहीं है कि ट्रू हो। कहने का मतलब ये है कि अगर दो वेरिएबल के बीच का कोवेरियंस जीरो हो, इसके बावजूद भी वो ऐसा पॉसिबल हो सकता है कि वो स्टैटिस्टिकली इंडिपेंडेंट नहीं हो, ठीक है। एक चीज़ और भी यहाँ पे हाईलाइट करना ज़रूरी है कि जो कोवेरियंस है वो दो वेरिएबल के बीच में लीनियर रिलेशनशिप को बताता है, ठीक है। तो अगर दो वेरिए दो वेरिएबल एक्स और वाई के बीच में कोवेरियंस जीरो है तो उसके बीच में लीनियर रिलेशनशिप नहीं हो सकता है, पर यह पॉसिबल है कि उनके बीच का जो रिलेशनशिप हो वो नॉन लीनियर हो, ठीक है। तो इसके बारे में जब हम कोरिलेशन और रिग्रेशन का चैप्टर पढ़ेंगे तो और ज़्यादा डिटेल से बात करेंगे। फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं और प्रॉब्लम सॉल्विंग के ऊपर जाते हैं। तो चलिए पहला प्रॉब्लम लेते हैं। तो देखिए ये जो पहला प्रॉब्लम है बड़ा ही आसान है और इसको बड़े ही आराम से हम करेंगे, धीरे धीरे।
तो कोवेरिएंस निकालना है x और y के बीच में। सब कुछ भूल जाते हैं। <laughs> मतलब ये भी ठीक नहीं है, पर मतलब मेरा कहने का मतलब ये है कि हम मेन बात पे फोकस करते हैं। तो ये है कि हम expectation of x into y minus expectation of x into expectation of y, ये हमें निकालना है। अभी हमने ये भी देखा कि जो एक्सपेक्टेशन ऑफ x है वो कैसे निकाल रहे हैं, वो निकाल रहे हैं summation of x into g x, और समेशन हम x के ऊपर रन करते हैं। अब इस टेबल को देखें तो जी एक्स हमें दिया गया है, ये x अगर जीरो है तो जी एक्स यानी कि जो मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन है वो फाइव बाई फोर्टीन है, वन के लिए फिफ्टीन बाई ट्वेंटी एट है और टू के लिए थ्री बाई ट्वेंटी एट है। X जो है तीन वैल्यू ले रहा है जीरो से लेके टू तक, तो समेशन को हम जीरो से लेके टू तक रन करेंगे। तो इसको अगर देखा जाए तो ये क्या है, जीरो, x को जीरो लें और जी जीरो, तो जी जीरो कितना है फाइव बाई फोर्टीन है, तो zero into five by fourteen plus अगर x को वन लें तो जी वन कितना है वह है फिफ्टीन बाई ट्वेंटी एट, और अगर x को हम टू लें, ये प्लस करना है सॉरी, और x को टू लें तो टू इंटू जो जी टू है वह है थ्री बाई ट्वेंटी एट। तो हमें कितना मिल रहा है, यहाँ से जीरो आएगा फिफ्टीन बाई ट्वेंटी एट और three into two six by twenty eight, तो ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी एट यानी कि ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी एट, इसको हम थ्री बाई फोर भी लिख सकते हैं, ठीक है, थ्री बाई फोर लिख सकते हैं। थोड़ा इसको चेंज कर देते हैं, अदरवाइज कंफ्यूजन हो सकता है। ये हमारा है ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी एट, ठीक है भाई। तो आगे बढ़ते हैं, एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स तो निकाल लिया, अब एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई निकालना है। तो एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई निकालने के लिए भी हम मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन का यूज करते हैं और लिखते हैं y into H Y, और y भी जो है जीरो से टू तक वैल्यू ले सकता है, तो हम y की समेशन ले रहे हैं जीरो से लेके टू तक, ठीक है। तो अब इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, कैलकुलेट करने के लिए यहाँ पे हम लिखते हैं y zero लिया तो zero into h of zero, तो h of zero कितना है वह है fifteen by twenty eight. I hope कि आप इस टेबल को पढ़ पा रहे हैं ठीक से। Y की वैल्यू अगर वन है तो एच वन क्या है वह है थ्री बाई सेवन, और y की वैल्यू अगर टू है तो एच टू क्या है वो है वन बाई ट्वेंटी एट। तो अगर हम इसको सिंप्लीफाई करें तो पहला टर्म तो जीरो हो गया, दूसरा टर्म है थ्री बाई सेवन और plus two by twenty eight को हम लिख सकते हैं वन बाई फोर्टीन, ठीक है। तो थ्री बाई सेवन को लिख सकते हैं सिक्स बाई फोर्टीन और seven by fourteen, total sum हो गया, तो ये वैल्यू हो गई वन बाई टू। तो एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स है three by four, expectation of y है वन बाई टू।
अब हमें निकालना है एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स वाई। तो एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स वाई निकालने के लिए हम जो डेफिनेशन है एक्सपेक्टेशन निकालने का, जो मेन डेफिनेशन है, उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। समेशन हम ले रहे हैं एक्स और वाई के ऊपर। एक्स वाई की जगह पे हम लिख रहे हैं एक्स वाई और फिर इसको हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं इसके probability, joint probability distribution F of X Y से, ठीक है। अब इसमें क्या-क्या वैल्यूज़ हैं इसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा, क्योंकि मैं कुछ चीज़ों को अवॉइड करूँगा लिखना। तो जो हमारा समेशन x है वो जीरो से लेकर टू तक वैरी करता है, ठीक है। और यहाँ पे हमारा समेशन y के ऊपर रन कर रहा है, तो इसका मतलब कि हमारा x जो है वो सारे केसेस में सेम रहेगा। तो सबसे पहला टर्म क्या होगा, x इंटू जीरो। अगर हम y को जीरो से लेकर टू तक वैरी करें, आप यहाँ पे लिख दीजिए x vary from zero to two, y varies from zero to two. तो आ, हमने y को जीरो से टू तक वैरी कराना है पहले, तो x इंटू जीरो और f of x comma zero. दूसरा टर्म क्या है, x y की value one, f of x comma one. और तीसरा वैल्यू क्या है, x इंटू टू और f of x comma two. तो अगर आप आगे देखें तो आगे क्या हो रहा है कि ये वाला टर्म तो जीरो हो जाएगा, x में हमने जीरो से मल्टीप्लाई कर दिया, तो अपनी सुविधा के लिए हम इस टर्म को हटा देते हैं और केवल दो ही टर्म अब आगे लिखते हैं, x is equal to zero to two और ए बच रहा है x into one f of x comma one और plus x into two f of x comma two, ठीक है। अब इसका समेशन हम x के ऊपर रन करेंगे, तो x जीरो लेंगे तो ये होगा zero into one f of zero comma one. X one लेंगे तो ये होगा one into one f of one comma one और एक्स टू लेंगे तो ये क्या होगा, two into one f of two comma one. तो पहले वाले टर्म के ऊपर हमने समेशन को रन कर लिया और अब हम दूसरे वाले टर्म के ऊपर समेशन को रन करते हैं। तो x को जीरो लें, ठीक है, यहाँ पे तो ये आएगा zero into two f of zero comma two. X को वन लें तो one into two f of one comma two और x को टू लें तो two into two f of two comma two. अब इसको थोड़ा ध्यान से समझने की ज़रूरत है। देखिए ये तो जीरो हो जाएगा क्योंकि जीरो इंटू वन, तो ये टर्म तो जीरो हो गया और ये टर्म भी जीरो हो गया, ठीक है। और अगर आप इस टर्म की बात करें तो यहाँ पे f of one comma two आ रहा है, तो f of one comma two इस टेबल से क्या मिल रहा है, x की वैल्यू वन हो और y की वैल्यू टू हो, तो ये वाली वैल्यू है एक x f of one comma two, तो ये टर्म भी जीरो हो जाएगा। F of two comma one, तो इसकी मतलब x की वैल्यू टू हो और y की वैल्यू वन हो, तो ये जो वैल्यू है f of two comma one है, तो ये भी टर्म जीरो हो गया। और f of two comma two ये वाला टर्म है, तो ये भी टर्म जीरो हो गया। तो आप देखें कि एक दो तीन चार पाँच, ये पांचों टर्म जीरो हो गए। तो अल्टीमेटली हमें बचा क्या, अल्टीमेटली हमें बचा one into one f of one one, और एफ ऑफ वन वन क्या है, ये है थ्री बाई फोर्टीन। तो जो हमें वैल्यू मिली वो मिली थ्री बाई फोर्टीन। तो अब हमें सारी चीज़ें मिल चुकी हैं और हमें बस इसको कैलकुलेट करना है। हमें जगह नहीं है तो हम इसी पे अगले पेज पे भी जा सकते हैं, पर मैं यहीं पे कंप्लीट कर देता हूँ ताकि फिर हमें बार-बार आगे पीछे ना करना पड़े। तो एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स वाई हमने निकाल लिया हुआ है, आप ऐसे नहीं लिखेंगे, आप साफ-साफ लिखेंगे। तो ये होगा three by fourteen minus expectation of x हमने निकाल लिया है, ये है थ्री बाई फोर, और एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई भी हमने निकाल लिया है, वो है वन बाई टू, तो इंटू वन बाई टू। तो जो हमारा आंसर आ रहा है कि सिग्मा ऑफ एक्स वाई, तो अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो थ्री बाई फोर्टीन माइनस, आप यहाँ पे देखें three by fourteen minus three by eight, right. तो इसको अगर आप एलसीएम लें तो fifty six four times तो twelve and seven times to twenty one, तो हमें जो मिलेगा वो मिलेगा minus nine by fifty six. तो ये हमारा जो है वो क्या मिल रहा है, covariance of X and Y मिल रहा है। बहुत ही सिंपल प्रॉब्लम था। प्रोसेस क्या है वो मैं आपको दोबारा बता देता हूँ। प्रोसेस क्या है कि आप एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स निकाल रहे हैं, आप एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई निकाल रहे हैं और आप expectation of X into Y निकाल रहे हैं। इस टेबल के अंदर एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स निकालने के लिए हमने मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन एक्स का यूज़ किया है, एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई निकालने के लिए वाई का मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन यूज किया है, और फिर जब हमें सब कुछ मिल गया तो उसको हमने इस फॉर्मूला के अंदर सब्सटीट्यूट कर दिया है। ठीक है, हमारे पास अगला पेज था पर हमने इसको एक ही पेज में कंप्लीट कर लिया। एक और प्रॉब्लम लेते हैं <clears throat> और ये प्रॉब्लम थोड़ा ध्यान से समझेंगे क्योंकि एक बढ़िया प्रॉब्लम है, इसमें आपका कॉन्सेप्ट काफ़ी हद तक क्लियर भी हो जाएगा। तो इस प्रॉब्लम के अंदर कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल दिया हुआ है और covariance of X and Y निकालना है। तो हम जान गए हैं कि covariance of X and Y हमें कैसे मिलता है, expectation of X into Y minus expectation of X into expectation of Y. तो हमारा पहला काम है एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स निकालने का।
तो एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स आप कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स का जो हमारा फॉर्मूला है, मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन का यूज़ करके हम एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स निकाल रहे हैं, ठीक है। पर यहाँ पे मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन हमें दिया नहीं हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि इसका मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन निकाल लेते हैं। मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन का भी हमें आ, जो रिज़ल्ट है वो पता है, तो पर उसके लिए पहले मैं आपको एक बार थोड़ा फिगर की मदद से समझा देता हूँ। तो देखो यहाँ पे क्या है कि जो आपका रीज़न है जिसके ऊपर हमें इसको इंटीग्रेट करना है, जहाँ पे रैंडम वेरिएबल एक्स और वाई वैल्यू ले सकता है, तो y is equal to x line को अगर आप ड्रॉ करें तो ये लाइन है y is equal to x, straight line है जो कि x axis से पास करेगी, और x जो है वो वन तक वैल्यू ले सकता है। तो अगर हम x की बात करें तो x is equal to one ये है, ठीक है। तो मतलब ये ओरिजिन है, ये a point ले ले और ये b point ले ले, तो हमारा जो रीजन है वो ओ ए बी है। और y कैसे वैरी कर रहा है, y zero से लेके x तक वैरी कर रहा है, ठीक है। आप जीरो से शुरू हो रहा है और इस लाइन तक जा रहा है, और x कैसे वैरी कर रहा है, जीरो से लेके वन तक। तो जो ओ ए बी है हमारा रीजन कवर हो रहा है। और यहाँ पे आपने अगर मल्टीपल इंटीग्रल के दौरान ठीक से पढ़ा होगा तो आपको चीज़ें ध्यान में आ रही होंगी। तो सबसे पहले हम marginal distribution of x and y निकाल लेते हैं। तो marginal distribution of x and y कैसे निकालेंगे, तो आ, सबसे पहले हमें मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एक्स यानी कि जी एक्स निकालना है। ये जी एक्स क्यों चाहिए, क्योंकि एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स हम मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन की मदद से डिफाइन कर रहे हैं, जैसा कि हमने यहाँ पे देखा था, ठीक है। तो मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन कैसे निकालना होता है, एफ ऑफ एक्स वाई को जो हमारा ज्वाइंट डेंसिटी फंक्शन है इस केस में, उसको हमें वाई के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करें तो हमें जो है मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एक्स मिलता है। और y के रिस्पेक्ट में अगर हम इंटीग्रेट करें तो y का लिमिट यहाँ पे क्या है, अगर हम एफ एक्स वाई के टर्म्स में बात करें तो y का लिमिट आप देखो कि ये जीरो से लेके x तक है, या आप इस स्ट्रिप को देखो तो जीरो से लेके x तक है, तो इसको हम ले रहे हैं जीरो टू एक्स। तो जीरो से लेके x तक, और एफ ऑफ एक्स वाई क्या है, वो है eight of x y d y. तो यहाँ पे y के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करना है तो एट ऑफ एक्स जो है वो कांस्टेंट हो गया, इंटीग्रेशन ऑफ y होता है y square by two, limit आप पुट करो जीरो टू एक्स, तो ये क्या वैल्यू देगा एट एक्स और x square by two minus zero, तो यहाँ से मिलेगा टू एंड एट कट के तो ये मिल जाएगा आपका फोर एक्स क्यूब। और ये फोर एक्स क्यूब जो है वो मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एक्स है, हम इसको सेपरेटली लिख देते हैं फोर एक्स क्यूब। और x कहाँ से कहाँ तक वैल्यू ले सकता है, x value ले सकता है जीरो से वन तक। आप इसको देख रहे हैं कि x zero से वन तक वैल्यू ले सकता है। उसी तरह से अगर हम मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ y निकालें तो इस केस में हमें f ऑफ एक्स वाई को x के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करना होता है। और x कहाँ से कहाँ तक वैल्यू ले सकता है, अगर आप इसको देखें तो x value कहाँ से कहाँ तक ले रहा है, आप इसको देखिए y से लेके वन तक। x जो है y से ग्रेटर है पर वन से लेस है। तो आप इस फिगर को भी देखें तो x का मतलब क्या होता है कि आप जो स्ट्रिप लेते हो वो हॉरिजॉन्टल लेते हो, ठीक है। तो ये x कहाँ से शुरू हो रहा है, y से शुरू हो रहा है, और जा कहाँ तक रहा है, जा रहा है वन तक। अगर आप इस फिगर की मदद से समझ पाएँ तो ठीक है, अदरवाइज आप इस इंटरवल की मदद से भी समझ सकते हैं कि x जो है वो y से लेके वन तक की वैल्यू ले रहा है, ठीक है। इसको गलती होने की संभावना बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए आप इस बात को ध्यान से समझें। तो y to one, eight of x into y d x. अब एट ऑफ वाई तो कांस्टेंट है क्योंकि हम x के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर रहे हैं, और ये x का इंटीग्रेशन है x square by two, limit है y to one. तो अगर हम इसको सिंप्लीफाई करें तो एट वाई और एक्चुअली इसको हम फोर वाई लिख देते हैं क्योंकि ये टू और कट कैंसिल हो जाएगा, और वन माइनस वाई स्क्वायर, ठीक है। तो जो हमारा एच वाई आया वो आया four y into one minus y square, और y जो भी है वो कहाँ से कहाँ तक वैरी कर सकता है, y की अगर बात करें तो y zero से लेके वन तक वैरी कर सकता है, तो y जो है वो जीरो से लेके वन तक वैरी कर सकता है, ठीक है। चूँकि अब ये फंक्शन केवल एक वेरिएबल के ऊपर डिपेंड कर रहा है, तो अब हम y की जो लिमिट ले रहे हैं वो जीरो से लेके वन तक ले रहे हैं, क्योंकि जब हम ज्वाइंट की बात कर रहे हैं तो y जो है f ऑफ एक्स वाई जो है वो दो वेरिएबल का फंक्शन है, ठीक है। अभी तक I hope की चीज़ें आपको क्लियर हैं। तो अब आगे बढ़ते हैं। तो हमने मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एक्स और मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाई निकाल लिया है पिछले पेज पे, और ये फोर एक्स क्यूब है और ये four y into one minus y square है। अब हमें क्या निकालना है, अब हमें निकालना है एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स। कंटिन्यूअस का केस है तो हम क्या करेंगे कि x into g x d x निकालेंगे, और x कहाँ से कहाँ तक वैल्यू ले सकता है, जीरो से वन तक, तो जीरो से वन तक इसको इंटीग्रेट करेंगे। तो ये क्या हुआ, जीरो टू वन, और ये x into four x cube, x into four x cube d x, ठीक है। तो ये हो गया zero to one four x to the power four d x. तो ये कितनी वैल्यू होगी, four x to the power four का integration x to the power five by five, limit है जीरो टू वन, तो ये हमें मिल गया फोर बाई फाइव।
अब एक्सपेक्टेशन ऑफ y निकालेंगे तो ये क्या होगा, ये होगा ज़ीरो टू वन और फोर वाई, सबसे पहले y इंटू एच वाई एक बार लिख देते हैं, अदरवाइज कोई कंफ्यूजन ना हो, y into h y d y, तो ये हो गया हमारा zero to one y into four y one minus y square d y. तो इंटीग्रेट करने के लिए क्या करना है, फोर तो कांस्टेंट है, ठीक है, और पहला term y into y y square, तो उसका इंटीग्रेशन होगा y cube by three minus y into y और y square to y to the power four, तो उसका इंटीग्रेशन होगा y to the power five by five, limit है जीरो टू वन। तो फोर अगर हम वन पुट करेंगे तो one by three minus one by five, zero put करेंगे तो जीरो हो जाएगा। तो इसको अगर आप सिंप्लीफाई करें तो ये आज आपका आ जाएगा फोर और यहाँ से आया फिफ्टीन और फाइव माइनस थ्री यानी कि एट बाई फिफ्टीन। तो ये जो टोटल आ रहा है वो आ रहा है एट बाई फिफ्टीन। तो एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स और एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई तो हमने निकाल लिया। अब हमें क्या निकालना है, अब हमें निकालना है expectation of x into y. तो उसको भी हम निकालते हैं, expectation of x into y. तो वो आपको ध्यान होगा कि कैसे निकालते हैं। वो निकालेंगे x into y f of x y, तो एफ ऑफ एक्स वाई हमारा क्या था, वो हमारा था एट एक्स वाई, तो हम यहाँ पे लिखेंगे एट एक्स वाई और फिर लिखेंगे डी एक्स डी वाई, ठीक है। और फिर लिमिट हमें लेना है, तो लिमिट हमें लेने के लिए क्या करना पड़ेगा कि अगर आप यहाँ पे देखें तो पहले अगर हम y का लिमिट लें या x का लिमिट लें, जो भी आप लेना चाहते हैं, तो अगर हम पहले x का लिमिट लें तो वो y से वन तक है। आप इसको देखा हमने ऑलरेडी सर्कल किया हुआ है y से वन, तो x का लिमिट हमने ले लिया y to one, ठीक है, y is equal y to one, ठीक है। आ, इसमें आपको कंफ्यूजन ना हो जाए इसलिए मैं इसको लिख देता हूँ x is equal to y to x is equal to one, ताकि आपको पता चले कि ये x का लिमिट है, ठीक है, x is equal to y to one. और फिर जो हमारा आ, y का लिमिट हो जाएगा वो कहाँ से कहाँ तक हो जाएगा, y का लिमिट है, अगर हमने x का लिमिट जो लिया है y to one लिया हुआ है तो y का लिमिट हम कहाँ से ले कहाँ तक लेंगे, जीरो टू वन लेंगे, ठीक है। आप इस बात को समझ पा रहे हैं, हमने ये वाला लिमिट लिया है, x की लिमिट लिया है y to one, तो x कहाँ से शुरू हो रहा है, x इस लाइन से शुरू हो रहा है, तो हम इस लाइन से लेके इस लाइन तक जा रहे हैं x is equal to one तक। हम इसको उल्टा भी ले सकते थे, हम यहाँ पे लिमिट ले सकते थे, y की लिमिट ले सकते थे जीरो से लेके y is equal to x तक और x की लिमिट जीरो टू वन तक। आप इसको एक बार उस तरह से लेके भी ट्राई करिए। तो हमने x की लिमिट ली y to one और फिर जीरो टू वन हमने y की लिमिट ली। और अगर आप इसको इंटीग्रेट करें तो क्या आएगा, जीरो टू वन यहाँ से हमें मिल रहा है वाई टू वन और eight x y into x y so eight x square y square d x d y. तो पहले एक्स के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट करना है तो zero to one eight y square constant हो गया और एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन हो गया एक्स क्यूब बाई थ्री, ये लिमिट है y to one d y. अब ज़ीरो टू वन अगर आप इसको देखें तो यहाँ आ जाएगा eight y square by three और वन एक्स की जगह पे वन रखने पे वन और एक्स की जगह पे वाई रखने पे वाई क्यूब डी वाई। फिर आप इसको देखें आगे तो एट बाई थ्री तो कांस्टेंट है, यहाँ से आएगा वाई स्क्वायर तो वाई स्क्वायर का लिमिट इंटीग्रेशन होगा वाई क्यूब बाई थ्री और यहाँ से आएगा y to the power four five, two and three five, तो यहाँ से आएगा y to the power six by six, limit है जीरो टू वन, तो ये मिल गया एट बाई थ्री और one by three minus one by six, तो eight by three and into one by six, तो ये कितने के बराबर होगा, टू से फोर और टू से थ्री, तो ये हो गया फोर बाई नाइन। तो हमें जो भी रिक्वायर्ड मटेरियल था वो मिल चुका है। क्या क्या मिल चुका है? हमें एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स मिल चुका है, हमें एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई मिल चुका है और हमें एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स वाई मिला है। तो जगह की कमी होने के कारण यहाँ पे मैं लिख देता हूँ। तो हमें निकालना है sigma of x y covariance. तो expectation of x into y that is four by nine minus expectation of x in तो that is four by five into expectation of y that is eight by fifteen. ठीक है, तो अगर आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो जो वैल्यू आपको मिलेगी वो मिलेगी फोर बाई टू ट्वेंटी फाइव। आप इसको एक बार वेरीफाई कर लें। तो ये प्रोसेस है एक्सपेक्टेशन निकालने का। यहाँ पे दो तीन चीज़ों में आपको कन्फ्यूजन हो सकता है। पहला कन्फ्यूजन ये हो सकता है कि ये जो हम एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स वाई निकाल रहे हैं इसकी लिमिट हम कैसे डिसाइड कर रहे हैं। तो ये लिमिट हमने डिसाइड किया है, आ, इस इस रीजन को कवर करना है। तो अगर आप पहले y की लिमिट लेंगे तो y की लिमिट आप लेंगे जीरो टू एक्स और फिर x की लिमिट लेंगे तो लेंगे जीरो टू वन। पर अगर आप पहले x की लिमिट लेंगे तो ये यहाँ से आपको लेना पड़ेगा y to one और फिर जो यहाँ पे x की लिमिट लेंगे तो y to one और y की लिमिट लेंगे तो जीरो टू वन। तो या, या तो आप हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप को वेरी करें या वर्टिकल स्ट्रिप को हॉरिजॉन्टली मूव करें, और ये कॉन्सेप्ट आपको मल्टीपल इंटीग्रल में बताया गया होगा। दूसरा कन्फ्यूजन यहाँ पे ये हो सकता है कि जब हम मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन निकाल रहे हैं तो मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन जब हमने इसको x के टर्म्स में लिख लिया तो x तो जीरो टू वन के बीच में ही वेरी कर रहा है। अब ऐसा नहीं है कि x को हम फिर लेंगे कि ये वाई टू वन के बीच में वेरी कर रहा है। नहीं, जब हमने इसको x के फ़ंक्शन के रूप में लिया तो फिर हम x zero से वन के बीच में वेरी कर रहा है, और जब हमने मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ़ y निकाला तो ये y का फ़ंक्शन है तो y zero से वन के बीच में वेरी कर रहा है। तो ये दो प्रॉब्लम लिए हमने, अब हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो एक और प्रॉब्लम करते हैं, उसके बाद फिर हम Chebyshev's theorem के ऊपर जाएँगे। तो यहाँ पे दिया गया है कि two random variable x and y have the following joint probability density function और इसका कोवेरिएंस निकालना है। तो अब हम कोवेरिएंस को के कॉन्सेप्ट को समझ चुके हैं तो हम इसको ज़्यादा समय नहीं लगाएँगे। हमें कोवेरिएंस ऑफ एक्स वाई निकालना है, तो हमें निकालना पड़ेगा expectation of x into y minus expectation of x into expectation of y. Expectation of x निकालने के लिए हमें जी एक्स निकालना पड़ेगा, marginal distribution of x. Marginal distribution of x कैसे निकालते हैं? हम एफ ऑफ एक्स वाई को, जो कि इस केस में है two minus x minus y, इसको हम इंटीग्रेट करेंगे वाई के रिस्पेक्ट में, और जो हमारा y का लिमिट है वो सेपरेटली दिया गया है जीरो टू वन के बीच में। तो ये क्या आएगा? ये आएगा two y minus x y minus y square by two. तो इसका हम लिमिट पुट करेंगे जीरो टू वन, तो वन पुट करेंगे y की वैल्यू, तो यहाँ से आएगा two minus x minus one by two. तो इसको आप लिख देते हैं, लिख देते हैं two minus x minus one by two. Zero put करेंगे तो ये तीनों टर्म जीरो हो जाएगा, तो यहाँ से हमें मिल रहा है three by two minus x, ठीक है। तो ये हमारा जी एक्स हो गया। आ, उसी तरह से अगर हम एच वाई निकालें तो एच वाई भी हमारा क्या है, हम इंटीग्रेट करते हैं एफ ऑफ एक्स वाई का, जो कि यहाँ पे है two minus x minus y, किसके रेस्पेक्ट में, एक्स के रेस्पेक्ट में, और एक्स की लिमिट दी गई है जीरो टू वन, तो हमने जीरो टू वन के बीच में इसको इंटीग्रेट करना है। क्या आएगा, two x minus x square by two minus y x, limit क्या है zero to one. One put करेंगे तो two minus one by two minus y, zero put करेंगे तो तीनों टर्म जीरो आ जाएगा, ये three by two minus y आ गया। आप स्मार्ट हैं तो आप ये भी देख सकते हैं कि ये सिमेट्रिकल है, तो यहाँ पे अगर जी एक्स निकाल रहे हैं तो three by two minus x आ रहा है, एच वाई निकालेंगे तो three by two minus y आएगा। आगे क्या करना है, आगे निकालना है expectation of x. Expectation of x क्या होता है, एक्स इंटू जी एक्स। तो एक्स तो हमने लिख लिया और जी एक्स क्या है, वो है three by two minus x, और इसको इंटीग्रेट करना है एक्स के रिस्पेक्ट में, और एक्स की लिमिट है जीरो टू वन, ठीक है। तो अगर आप इसको इंटीग्रेट करेंगे तो कितना मिलेगा, पहला टर्म है थ्री बाई टू एक्स, तो थ्री बाई टू तो कांस्टेंट है, एक्स का इंटीग्रेशन होता है एक्स स्क्वायर बाई टू, और दूसरा टर्म है एक्स स्क्वायर, तो इसका इंटीग्रेशन होगा x cube by three, limit है जीरो टू वन।
तो वन पुट करेंगे तो आएगा three by four minus one by three और ये आपका आ जाएगा five by twelve. Expectation of y कैसे निकालते हैं? एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई निकालते हैं y into H Y, तो y into H Y क्या है? Three by two minus y d y. Y की लिमिट क्या है? जीरो टू वन तक है, ठीक है। इसको हम इंटीग्रेट करेंगे तो यहाँ से क्या आएगा? थ्री बाई टू वाई का limit y S integration y square by two, y square का आएगा y cube by three, limit है जीरो टू वन, तो यहाँ से आएगा three by four minus one by three, ये आएगा फाइव बाई ट्वेल्व। ये सब सिमेट्रिकल है तो आप देख रहे हैं कि वैल्यू सेम ही आ रहा है। अब हमें आ, निकालना है expectation of x into y. तो expectation of x into y हम नेक्स्ट पेज पे चले जाते हैं, अदरवाइज ये कंफ्यूजिंग हो जाएगा। तो expectation of x into y निकालने के लिए हमें x into y f of x y, तो एफ ऑफ एक्स वाई क्या है? Two minus x minus y, तो यहाँ पे हम लिखेंगे two minus x minus y d x d y, और एक्स और वाई दोनों का लिमिट जीरो टू वन और जीरो टू वन है, ठीक है। तो इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। अब इसको जब हम इंटीग्रेट करेंगे तो आप देख लो कि पहले किसके रिस्पेक्ट में करोगे, पहले x के रिस्पेक्ट में करो क्योंकि x लिखा हुआ है, तो y constant हो गया, x into two two x आएगा तो जिसका इंटीग्रेशन एक्स स्क्वायर आएगा, x into x x square है तो इसका इंटीग्रेशन कितना आएगा, एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन आएगा एक्स क्यूब बाई थ्री, और तीसरा टर्म होगा एक्स इंटू वाई, तो माइनस वाई तो कांस्टेंट हो गया, x का इंटीग्रेशन होता है x square by two, limit आपको रखना है zero to one d y. तो लेडीज एंड जेंटलमैन ये क्या आ जाएगा जीरो टू वन, अगर आप वन पुट करोगे तो x की जगह पे तो one minus one by three minus y by two, ठीक है, और जीरो पुट करोगे तो तीनों टर्म जीरो हो जाएगा, तो कोई ज़रूरत नहीं है डी वाई। अब ये क्या है, ये है zero to one y one minus one by three यानी कि two by three minus y by two d y. अब इसको इंटीग्रेट करिए, पहला टर्म है two by three y, so two by three y का integration y square by two, दूसरा टर्म हो जाएगा वन बाई टू तो कांस्टेंट है, y into y y square जिसका इंटीग्रेशन होगा y cube by three, limit हो गया जीरो टू वन। तो यहाँ से आपको मिल गया पहले टर्म से वन बाई थ्री और दूसरे से one by two into three यानी कि one by six, so one by three minus one by six is equal to one by six. तो सब कुछ पता चल गया। तो वेरिएंस निकालने के लिए एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स वाई जो कि one by six minus expectation of x जो कि फाइव बाई ट्वेल्व और एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई वो भी फाइव बाई ट्वेल्व, तो one by six into five by minus five by twelve into five by twelve, तो ये हो गया one by six minus twenty five by one forty four.
तो बेसिकली ये हो गया twenty four by one forty four तो यहाँ से आएगा minus one by one forty four. तो ये covariance between x and y आ रहा है। प्रैक्टिस आपको केवल यही समझना है करने का और ये करना है कि जो लिमिट हम ले रहे हैं वो कैसे ले रहे हैं। तो अगर आप लिमिट लेने के बारे में समझ गए तो प्रोसेस तो बिल्कुल साफ है डिस्क्रीट के केस में या कंटिन्यूअस के केस में। पहले आप आ, क्या निकाल रहे हैं, मार्जिनल डिस्ट्रीब्यूशन और उसके बाद एक्सपेक्टेशन और फिर उसके बाद कोवेरियंस। तो आ, हमने तीन प्रॉब्लम किए और डिटेल में समझा। अब आगे बढ़ते हुए हम Chebyshev's theorem के बारे में देख लेते हैं। Chebyshev's theorem देखने में बड़ा ही कॉम्प्लिकेटेड है पर है बड़ा ही आसान, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है, बस एक लाइन में आपको समझ में आ जाएगा। ये क्या बोल रहा है, पहले स्टेटमेंट पढ़ लीजिए कि the probability that any random variable x will assume a value within k standard deviation. तो कोई भी जब रैंडम वेरिएबल x है तो उसका एक मीन है जिसको हम बोल रहे हैं म्यू, और उसका एक वेरिएंस है जिसको हम बोल रहे हैं सिग्मा, ठीक है। इस ये म्यू क्या है, म्यू है मीन, और सिग्मा क्या है, सिग्मा है वेरिएंस, ठीक है। तो रैंडम वेरिएबल क्या होता है, रैंडम वेरिएबल वैल्यू लेता है एक रेंज के अंदर। अब ये जो Chebyshev's theorem बोल रहा है कि रैंडम वेरिएबल x जो है वो mu minus k into sigma से लेके mu plus k into sigma के बीच में वैल्यू लेगा, इसकी प्रोबेबिलिटी जो है वो ग्रेटर देन और equal to one by one minus k square के बराबर होगी। कहने का मतलब क्या है कि अगर आप k की वैल्यू टू ले लो तो प्रोबेबिलिटी क्या निकालनी है, म्यू माइनस टू सिग्मा जो है रैंडम वेरिएबल इसके बीच में हो, म्यू माइनस टू सिग्मा से लेके म्यू प्लस टू सिग्मा के बीच में, इसकी जो प्रोबेबिलिटी होगी वो one minus one by two square यानी कि थ्री बाई फोर से ज़्यादा या उसके बराबर होगी। इसका मतलब क्या है कि कोई भी रैंडम वेरिएबल अपने एवरेज के दो स्टैंडर्ड डेविएशन के बीच में लाई करे, इसकी प्रोबेबिलिटी थ्री बाई फोर है। अगर आप k is equal to three ले लो तो इसका मतलब क्या है कि probability of mu minus three sigma x से लेके x जो है म्यू प्लस थ्री सिग्मा के बीच में हो, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, one by one minus one by three square यानी कि one minus one by nine यानी कि एट बाई नाइन। तो इसकी जो प्रोबेबिलिटी होगी एट बाई नाइन या उससे ज़्यादा होगी। तो यही बात यहाँ पे एक्सप्लेन किया जा रहा है कि for k equal to two the theorem states that random variable x has the probability at least three by four of following within two standard deviation of the mean.
The three fourth or or more of the observation of any distribution lie in the interval mu plus minus two sigma. उसी तरह से at least eight ninth, eight by ninth जो है ऑब्जर्वेशन वो mu plus minus three sigma के बीच में लाई करेगी। मतलब ये चीज़ का जब आप नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में भी जब पढ़ोगे ना तो इसके बारे में हम डिटेल में देखेंगे कि रैंडम वेरिएबल ऐसा नहीं है कि कुछ भी अंट संट वैल्यू ले रहा है। रैंडम वेरिएबल जो है वो एक पर्टिकुलर इंटरवल के बीच में वैल्यू लेने की कोशिश करता है और वो इंटरवल उसके मीन के आसपास हम डिफाइन कर सकते हैं कि मीन मीन के दो सिग्मा इधर और मीन के दो सिग्मा उधर, इसके बीच में प्रोबेबिलिटी होने की वैल्यू थ्री बाई फोर है। मतलब सेवेंटी फाइव परसेंट जो वैल्यू है वो इसी इंटरवल में हो लाई करेगी। इसको समझने के लिए हम एक छोटा छोटा दो प्रॉब्लम ले लेते हैं और इससे आपको क्लियर हो जाएगा कि जैसे कि अगर आप पहला पार्ट देखो कि एक रैंडम वेरिएबल एक्स है जिसका मीन म्यू जो है वो एट है और उसका वेरिएंस दिया गया है सिग्मा स्क्वायर नाइन, यानी कि इससे हमें पता चल गया कि जो उसका स्टैंडर्ड डेविएशन सिग्मा जो है वो थ्री है। अब ये जो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन है वो अननोन है, तो अगर प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन नोन होता तब तो चलो हम उसकी प्रोबेबिलिटी निकालते कि कैसे निकाल सकते हैं, पर हमारा प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन पता ही नहीं है। तो Chebyshev's Theorem का यूज करके हम इसको एस्टिमेट कर सकते हैं कि क्या प्रोबेबिलिटी होगी। तो अगर हमें प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि माइनस फोर से लेकर ट्वेंटी के बीच में रैंडम वेरिएबल वैल्यू ले, इसकी क्या संभावना है, तो अगर आप इस चीज़ को ध्यान से देखो तो माइनस फोर को आप लिख सकते हो eight minus two, not two, three into three, three into three और फोर इंटू थ्री कितना लिखा जा सकता है, फोर इंटू थ्री। हमने थोड़ा सा एस्टिमेट करने में गलत किया, हम यहाँ पे लिख देते हैं eight minus four into three. अब आप ये सोच रहे हो कि ऐसा क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि जो हमारा सिग्मा है वो थ्री है और जो हम के ले रहे हैं वो फोर ले रहे हैं, और ट्वेंटी को हम क्या लिख सकते हैं, eight plus four into three. ठीक है, आप इसको एग्री कर रहे हैं। यह है एट माइनस ट्वेल्व यानी कि माइनस फोर हो गया, और यह है एट प्लस ट्वेल्व यानी कि ट्वेंटी हो गया। तो माइनस फोर को हम, अगर आप इसको इसके टर्म में लिखें म्यू और सिग्मा के टर्म में, तो एट तो आपका म्यू है और ये फोर टाइम्स सिग्मा है, और एक्स ये हम लिख सकते हैं mu plus four times sigma. तो इस इंटरवल में x लाई करे, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, इसकी प्रोबेबिलिटी ग्रेटर देन और इक्वल टू होगी one minus one by K square यानी कि फोर स्क्वायर। तो यानी कि जो हमारा प्रोबेबिलिटी है कि probability random variable माइनस फोर से लेके ट्वेंटी के बीच में वैल्यू ले, इसकी जो प्रोबेबिलिटी है वो है one minus one by sixteen, यानी कि फिफ्टीन बाई सिक्सटीन। इसकी संभावना काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है, ऑलमोस्ट फिफ्टीन बाई सिक्सटीन है आ, कि रैंडम वेरिएबल एक्स हमारा माइनस फोर से ट्वेंटी के बीच में वैल्यू ले, ठीक है। तो ये आ, हमारा पहला प्रॉब्लम था। I guess कि आपको इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं है। अब इसी का दूसरा पार्ट देख लेते हैं कि probability mod of x minus eight is greater than और इक्वल टू सिक्स। म्यू जो है हमारा एट है, सिग्मा जो है हमारा थ्री है। तो अगर हमें प्रोबेबिलिटी uh, निकालनी हो mod of x minus eight greater than और इक्वल टू सिक्स, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि this is one minus probability mod of x minus eight less than six लिख सकते हैं। किसी चीज़ के छः के बराबर या उससे ज़्यादा होने की संभावना, और हम जानते हैं कि टोटल प्रोबेबिलिटी वन होता है, तो उसमें से हम इसको माइनस कर दें तो हमें ये चीज़ पता चल जाएगी। अगर आप डिस्क्रीट या कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल की लेक्चर को याद करें तो उसमें भी हमने ये बात डिस्कस की थी, ठीक है। तो x minus eight greater than और इक्वल टू सिक्स होने की प्रोबेबिलिटी होगी one minus x minus eight less than six होने की प्रोबेबिलिटी के बराबर। और इसको अगर आप सिंप्लीफाई करें तो इसका मतलब क्या होता है कि ये प्रोबेबिलिटी हमें देगा minus six less than x minus eight less than six. I hope कि आपको ये बात समझ में आ रही है कि अगर कहीं पे लिखा हो कि mod of x less than a, तो इसका मतलब ये होता है कि जो एक्स है वो माइनस ए से लेके ए के बीच में लाई करेगा, ठीक है। तो अगर माइनस एक्स एक ए से लेके ए के बीच में अगर एक्स लाई कर रहा है तो उसका मॉड ऑफ एक्स जो है वो ए से लेस होता है। ये मॉडुलस की प्रॉपर्टी है। तो उसी प्रॉपर्टी का यूज़ करके हम लिख सकते हैं कि minus x less than x minus eight less than six. तो यहाँ से हमें क्या पता चलेगा, यहाँ से हमें पता चलेगा वन माइनस प्रोबेबिलिटी, और लेफ्ट हैंड साइड में एट को ले आएंगे तो two less than x less than fourteen, ठीक है। अब हम आ, इस चीज़ की प्रोबेबिलिटी को निकाल लेते हैं। तो अगर आप इस चीज़ की प्रोबेबिलिटी को निकालो, probability of two less than x less than fourteen, तो इसको हम Chebyshev's Theorem की मदद से कैलकुलेट करते हैं। तो ये क्या होगा, इसको हम लिख सकते हैं प्रोबेबिलिटी, और टू की जगह पे हम लिख सकते हैं eight minus two into three, ठीक है। के की वैल्यू हमने क्या ले लिया यहाँ पे, टू ले लिया, is less than x less than eight plus two into three.
तो two into three eight plus two into three fourteen हो गया और एट माइनस टू इंटू ये हमें एस्टिमेट करना पड़ेगा जो कि हम देख के कर सकते हैं। और ये ग्रेटर देन और इक्वल टू होगा one minus one by two square यानी कि फोर के, ठीक है? तो probability of two less than x less than fourteen ये ग्रेटर देन और इक्वल टू है थ्री बाई फोर के, ठीक है? तो इसी से हम ये ऐसा भी लिख सकते हैं कि माइनस दोनों तरफ़ और माइनस से मल्टीप्लाई कर लें तो minus two less than x less than fourteen ये लेस देन और इक्वल टू होगा माइनस थ्री बाई फोर के। ये इनइक्वालिटी का आपको आइडिया होगा कि जब ग्रेटर देन और इक्वल टू है तो माइनस से दोनों तरफ़ मल्टीप्लाई करने पे ये लेस देन और और माइनस से इसलिए कर रहे हैं कि हम यहाँ से डायरेक्ट निकाल लें। तो बेसिकली हमें ये क्या मिला था कि probability of mod of x minus eight greater than और इक्वल टू सिक्स ये था one minus p probability two less than x less than fourteen ये हमने लिखा था। और ये आ, किसके बराबर होगा? ये जो है आ, ये माइनस थ्री बाई फोर के बराबर हमें ये चीज़ मिला हुआ है ठीक है? तो इस इसी चीज़ को मैं यहाँ पे आ, अभी इसको थोड़ा सा यहाँ पे हाइड में कर देता हूँ। इसी चीज़ को मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इस पर्टिकुलर you know step के बाद इसको आप थोड़ी देर के लिए भूल जाइए। इस पर्टिकुलर स्टेप के बाद मैं लिखता हूँ वन माइनस दोनों तरफ़ वन ऐड कर दें तो one minus probability two less than x less than fourteen तो ये कितना होगा? लेस देन और equal to one minus three by four. इधर भी राइट साइड में वन ऐड कर दिया, लेफ़्ट साइड में वन ऐड कर दिया, ठीक है? तो यानी कि this is equal to one by four. तो ये जो प्रोबेबिलिटी है वो है आ, किसके बराबर? ये जो प्रोबेबिलिटी है वो है probability of mod of x minus eight greater than और इक्वल टू सिक्स और ये किसके बराबर है? लेस देन और equal to one by four. तो जो आंसर है हमारा, हमने प्रोबेबिलिटी एस्टिमेट किया है कि this is less than और equal to one by four. I hope कि अभी तक आपको तो आगे बढ़ते हुए एक और बढ़िया प्रॉब्लम लेते हैं और इससे आपको चेबिशेव थ्योरम पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे ये बोल रहा है कि Chebyshev's Theorem बेसिकली हम प्रोबेबिलिटी एस्टिमेट करने के लिए यूज़ कर रहे हैं, पर यहाँ पे दिया भी हुआ है जो है हमारा density function random variable x का। तो अगर हमें रैंडम वेरिएबल एक्स का डेंसिटी फ़ंक्शन दिया हुआ है तो इससे हम इसका प्रोबेबिलिटी निकाल सकते हैं, ठीक है। और फिर Chebyshev's थ्योरम्स का यूज़ करके हम देखेंगे कि हम कितना एक्यूरेट प्रोबेबिलिटी एस्टिमेट कर पा रहे हैं। तो सबसे पहले आ, हमें इसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है, probability mu minus two sigma less than x less than mu plus two sigma. तो हमें म्यू और सिग्मा के बारे में पहले आइडिया होना चाहिए। तो म्यू क्या होता है?
हमारा म्यू जो होता है वो होता है एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स, और एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स कैसे निकालते हैं, जीरो से one x into f x, तो x into six x into one minus x d x. ये हमने पिछले वीडियोस में डिस्कस किया हुआ है, आप, आपको याद होगा। तो सिक्स कांस्टेंट है और x into x, x square का इंटीग्रेशन होगा x cube by three minus x to the power four का इंटीग्रेशन कितना होगा, x to the power five by नौ। ये है पहला टर्म है एक्स स्क्वायर और दूसरा टर्म है एक्स क्यूब, तो x to the power four, ये इसको चेंज कर देते हैं, सॉरी। तो ये कितना हो गया, x constant out x square minus x cube, तो x cube will give me x to the power four by four, limit will be zero to one, so this will be like six into one by three minus one by four, so six into twelve, four minus three, तो six into one by twelve means one by two. तो मीन इसका है वन बाई टू। वेरिएंस निकालने के लिए क्या फॉर्मूला होता है, वेरिएंस सिग्मा स्क्वायर होता है expectation of x square minus expectation of x whole square. तो आ, मैं इसी पेज में कर देता हूँ, या आगे भी पेज है, चलो कोई बात नहीं। पहले हम एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर निकालते हैं। तो एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर क्या होगा, zero to one x square into f of x that is six x one minus x d x. तो सिक्स तो कांस्टेंट है, x square into x x cube, तो एक्स क्यूब का integration x to the power four by four और यहाँ से x to the power four तो x to the power five by five, limit है जीरो टू वन, तो six into one by four minus one by five. तो ये वैल्यू हमें कितनी मिलेगी, यहाँ पे कैलकुलेट कर लें, six into twenty five minus four, तो six into one by twenty यानी कि थ्री बाई टेन, ठीक है। तो सिक्स बाई ट्वेंटी यानी कि थ्री बाई टेन मिल गया। तो आगे बढ़ते हैं, हमें म्यू क्या मिला हुआ है, म्यू मिला हुआ है वन बाई टू, और क्या मिल गया है, और हमें एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर मिल गया है, एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर मिल गया है थ्री बाई टेन, ठीक है। वेरिएंस निकालना है सिग्मा स्क्वायर, तो सिग्मा स्क्वायर है expectation of x square minus expectation of x whole square, यानी कि three by ten minus one by two whole square that is one by four. तो three by ten minus one by four, तो इसको अगर हम इवेलुएट करेंगे तो कितना होगा, तो इसका एलसीएम है ट्वेंटी, Six minus five one by twenty. तो sigma square one by twenty है तो अगर आप इसको सिंप्लीफाई करके सिग्मा निकालें तो square root of one by twenty, मैं इसको यहाँ पे लिख देता हूँ, ये है zero point two two three six. आप इसको वेरीफाई करिए कि क्या ये सही है या गलत। तो जो हमारा पहला प्रॉब्लम ये है कि हमें ये प्रोबेबिलिटी निकालनी है, probability of mu minus two sigma less than x and x less than mu plus two sigma, यानी कि ये हमें प्रोबेबिलिटी कितनी निकालनी है, म्यू यानी कि हमें जीरो वन बाई टू यानी कि zero point five minus two into zero point two two three six less than x less than और equal to zero point five plus two into zero point two two three six. तो ये बेसिकली प्रोबेबिलिटी हमें निकालनी है zero point zero five two eight, आप इसको वेरीफाई करिए, और less than x less than zero point nine four seven two. तो इसकी प्रोबेबिलिटी आप कैसे निकालेंगे, आपको डेंसिटी फंक्शन दिया हुआ है, तो डेंसिटी फंक्शन कितना दिया हुआ है, six x into one minus x, तो six x into one minus x d x, और इसको इंटीग्रेट करना है zero point zero five two eight से लेके zero point nine four seven two तक। मैं आ, इसको छोड़ दे रहा हूँ आपको इवेलुएट करने के लिए आ, कि सिक्स तो कांस्टेंट हो गया, integration of x square x minus x square, तो एक्स, एक्स का इंटीग्रेशन कितना होगा, एक्स का इंटीग्रेशन होगा x square by two minus x square का इंटीग्रेशन होगा एक्स क्यूब बाई थ्री, और लिमिट है zero point zero five two eight zero point nine four seven two. Calculator का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, तो अगर आप इसको इवेलुएट करेंगे तो आपको जो वैल्यू मिलेगी वो zero point nine eight three seven, ठीक है। एक्स की जगह पे ही पहले अपर लिमिट रखना है फिर लोअर लिमिट रखना है। तो ये तो हमें डायरेक्ट इवेलुएशन से पता चला, पर अगर इस चीज़ को हमें Chebyshev's Theorem की मदद से इवेलुएट करना हो तो probability of mu minus two sigma less than x less than mu plus two sigma जो होगी वो ग्रेटर देन और इक्वल टू होगी one minus one by two square, ठीक है। तो one minus one by two square यानी कि ये कितना three by four, three by four basically किसके बराबर है, जीरो पॉइंट सेवन फाइव के। तो ये जो प्रोबेबिलिटी है अगर हम कैलकुलेट करें तो 0.9837 के बराबर आ रही है और चेबिशेव्स थ्योरम से हमें ये गारंटी मिल रही है कि इसकी प्रोबेबिलिटी 0.75 से ज़्यादा होगी, तो जो कि सही है। भले ही आप इस चीज़ को यहाँ पे नोट करें कि इसमें अंतर भी काफ़ी सिग्निफिकेंट है, पर चेबिशेव थ्योरम यहाँ पे भी वेरीफाई हो रहा है क्योंकि जो हम कैलकुलेट कर रहे हैं प्रोबेबिलिटी वो आ रहा है 0.9837 और चेबिशेव्स थ्योरम जो प्रोबेबिलिटी एस्टीमेट कर रहा है वो कर रहा है 0.75 और ये गारंटी दे रहा है कि रैंडम वेरिएबल x इस इंटरवल में हो, इसकी प्रोबेबिलिटी या तो इसके बराबर या इससे ज़्यादा होगी, जो कि सही में है। तो यही चेबिशेव थ्योरम का मतलब है कि ये एग्जैक्ट प्रोबेबिलिटी आपको नहीं बताता है, ये आपको प्रोबेबिलिटी का जो वैल्यू है उसको एस्टीमेट करने के बारे में बताता है। तो इस वीडियो में हमने काफ़ी डिटेल में बात की। आ, ये वीडियो ऑलरेडी काफ़ी लंबा हो चुका है और इसी के साथ हमने आ, जो आ, हमारा प्रोबेबिलिटी से रिलेटेड जो पहला था रैंडम वेरिएबल और चेबिशेव थ्योरम तक आ, आ, इसको हमने कंप्लीट कर लिया है। आगे के वीडियोस में हम जब बात करेंगे तो उसमें कोरिलेशन और रिग्रेशन के बारे में बात करेंगे। आ, वीडियो बनाने में हम काफ़ी एफर्ट कर रहे हैं और उसको आप कैसे आ, हमें मोटिवेट कर सकते हैं तो उसका एक ही तरीका है कि आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच शेयर करें और इसको सब्सक्राइब भी करें चैनल को अगर आप नए हैं तो, और वीडियो को लाइक करें। लाइक करने से आपका एक फीडबैक मिल जाता है और आपको लगता है कि हम इसमें कुछ और भी बेहतर कर सकते हैं, नंबर ऑफ प्रॉब्लम, क्योंकि देखिए कोई भी प्रोसेस जो है वो इम्प्रूव तभी होता है कोई भी चीज़ अगर आप उसमें कंटिन्यूअस अपना फीडबैक प्रोवाइड करें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आपने लंबा समय दिया, इसके लिए धन्यवाद और आपका दिन मंगलमय हो। Have a very nice day.